तो Gautam Kundu Case में तो जो, जो, जो शक्की टाइप के पति थे, जब ये DNA आया तो बहुत सारी रिट और बहुत सारी पिटीशन court में चली गई कि भाई मेरे भी टेस्ट कराओ, मुझे भी डाउट है पत्नी के करेक्टर पे, बच्चा ये हो सकता है किसी और का हो। तो ऐसी बहुत सारी रिट्स और पिटीशंस फाइल हो गई court में, बड़ा अंबार लग गया। तो उस सब पे ढक्कन लगाया Gautam Kundu Case ने। Gautam Kundu Case ने कहा, ये वेस्ट बंगाल का केस है 93, ये लॉ के स्टूडेंट, Forensic science के स्टूडेंट, DNA के स्टूडेंट, इनके लिए बाइबल है ये केस, इसको पढ़ना मैंडेटरी है, जरूर पढ़िए। अगर मैं, अगर आप पैटर्निटी का कहीं भी केस करने का दिमाग में है, या आपको civil role of DNA in civil dispute, उसमें भी ये केस आपको सबसे ज्यादा, अ, रेफर्ड केस मिलेगा। तो ये पांच गाइडलाइन court ने बना दी Gautam Kundu में, ये हैं, आप देखिए अब इनको, ये, ये पांच गाइडलाइन है। इसमें क्या हुआ कि इन्होंने ये कहा, मोटा मोटा बताता हूं मैं, कि आप जब भी कोई माता पिता शादीशुदा हैं, पहली बात तो ये गाइडलाइन किनके लिए लागू होंगी, उन माता पिता के लिए लागू होंगी जिनकी मैरिज वैलिड है। इनवैलिड मैरिज पे ये चीजें लागू नहीं होंगी, पहला तो ये समझिए। जहां पे जैसे शादी नहीं है, रेप का मामला है या कुछ और पैटर्निटी डिस्प्यूट है, तो उस पर Gautam Kundu लागू नहीं होगा। ये कंफ्यूजन है लोगों को, हर जगह Gautam Kundu को बता देंगे। Gautam Kundu only applies in those cases where marriage is intact, there is no question mark on marriage between the husband and wife where the child legitimacy is questioned. Okay, तो पहला क्या है कि court को ये निर्देश दिए सबऑर्डिनेट court को सुप्रीम court ने Gautam Kundu Case में कि भाई आप रोविंग इंक्वायरी नहीं करेंगे, कोई भी केस आ गया और आप उसमें DNA का ऑर्डर कर दें, नो, पहले आप 112 सेक्शन को यूज करिए, अगर उससे आंसर आपको मिलता है तो first priority would be using 112। First find out whether marriage was valid or not. If marriage was valid, then close the case and the child will be legitimate. दूसरा कि आप रोविंग इंक्वायरी मत करा दीजिए कि बच्चे का भी ब्लड सैंपल, इसका भी ब्लड सैंपल, उसका भी। Use your brain and judicial mind. क्यों ये सारा क्यों किया उन्होंने? इसलिए किया, द फोर्थ देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, the court must carefully examine as to what would be the consequence of ordering the blood test, whether it will have the effect of branding a child as bastard or mother as a unchaste woman.
ये बहुत सेंसिटिव मुद्दा है, क्योंकि अगर आपने DNA करा दिया और ये हो गया कि हाँ ये DNA से ये मैच नहीं कर रहा, तो एक जो निर्दोष बच्चा है वो क्या कहलाएगा? अवैध, जिसे हम स्लैंग में, गंदा वर्ड है ये बास्टर्ड, तो बास्टर्ड बोल देते हैं। आप सोचिए कि इससे बड़ी क्या गाली होगी। तो अगर हम ऐसे ही बिना सोचे समझे DNA कराना शुरू कर देंगे समाज में, तो पता नहीं कितने बच्चे जो हैं या इवन बड़े भी, वो अवैध की श्रेणी में आ जाएंगे। तो people will start calling this word. I don't want to speak it again and again, but this is a very bad word I always say, it should not be used. So they will be illegitimate. And mother as unchaste woman, loose character. समाज में देखिए अगर किसी महिला के बारे में कोई ऐसा बोल दे, और ये तो एक DNA प्रूव करेगा, ये तो एक सर्टिफिकेशन कर देगा एकदम, कितना बड़ा स्टिग्मा होगा। बहुत सारी परिस्थिति है, मैं कोई एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप का जस्टिफिकेशन नहीं दे रहा हूं, बट सच्चाई भी है जीवन की। तो हर सच्चाई को आप बाहर ऐसे डब्बे में जो जिन है उसको बाहर नहीं निकाल सकते हर समय। बहुत सारे समाज की ऐसी चीजें हैं जो विद इन फोर वॉल है, उनको आप court का डिस्प्ले नहीं कर सकते। तो यही उद्देश्य honourable high court, supreme court का था Gautam Kundu में, कि आप बहुत ही सेंसिटिव तरीके से DNA का ऑर्डर करेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो लास्ट है पांच सिविल मैटर में, चूंकि paternity determination is not a criminal matter, क्या है ये? सिविल मैटर है। इसमें जो है आप कंपेल नहीं कर सकते किसी पार्टी को सैंपल देने के लिए। मान लिया हस्बैंड है या कोई आदमी है या महिला है, वो अपना सैंपल ना दे। अब तो बच्चों के लिए भी हो गया, ये जानिए, ये लेटेस्ट जजमेंट है कि अब बच्चे का टेस्ट आप उसकी बिना मर्जी के नहीं कर सकते। ये नहीं है कि आप सैंपल ले लो उसका ऐसे ही। पहले क्या था, बेचारा छोटा बच्चा है, अब आप उसका सैंपल ले लो, उसको क्या पता इसका क्या होगा, दस साल का बच्चा उसे क्या पता। तो अब कंसेंट भी court डिसाइड करेगा, क्योंकि बच्चा तो कंसेंट देगा नहीं, माता पिता में डिस्प्यूट है तो माता पिता भी कंसेंट बेकार, और, और कोई लीगल गार्जियन होगा नहीं, तो court will decide whether sample should be done और नॉट। तो यहां अब ये सवाल उठेगा, अगर वो सैंपल नहीं दे रहा तो फिर हम क्या करें, इसका मतलब तो सारा कानून का पर्पज ही फेल हो गया। तो यहां इसे कहते हैं एडवर्स प्रिजम्पशन, कि अगर आप सैंपल देने से मना करते हो तो कानून में एक 114 सेक्शन है, ये बहुत यूज होती है, section 114 of the Indian Evidence Act, it is called adverse presumption. That means कि अगर आपने सैंपल देने से मना कर दिया, इसका मतलब है court ये प्रिज्यूम करेगा कि आप में दाल में काला है।
आप जानबूझ के इसलिए नहीं दे रहे सैंपल, हम कंपेल नहीं करेंगे, लेकिन हम प्रिजम्पशन आपके अगेंस्ट निकाल लेंगे, फिर हम ऑर्डर आपके अगेंस्ट करने के लिए एंटाइटल हैं। सेक्शन 114 ये कहती है, 114 सेक्शन को मेरा कहना यह है कि जो लॉ के स्टूडेंट है और Forensic science के, इसको ठीक ढंग से पढ़िए, और जो लॉ पढ़ाते हैं स्टूडेंट्स को वो 106 और 114 के कॉम्बिनेशन को समझिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है, समय नहीं है, नहीं तो मैं इसको बताता चुका ये हमने कई जगह यूज किया सीबीआई में भी बाद में, and it's a very very good tool in the hands of the law enforcement agencies कि 106, 114 का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत सारे ऐसे फैक्ट जो किसी एक पर्टिकुलर आदमी की जानकारी में है लेकिन वो उसको डिस्क्लोज नहीं करता, तो उसका एडवर्स प्रिजम्पशन लिया जा सकता है। तो ये जो है सिविल मैटर में आप उसे कंपेल नहीं कर सकते। लेकिन जब ये हम एनडी तिवारी वाला केस देखेंगे उसमें इसका वायलेशन मिलेगा इस पांचवी गाइडलाइन का। तो मैं समझता हूं गौतम कुंडू ऐसा केस था जिसने 112 पे बल दिया, ना कि DNA पे। फिर मैं रिपीट करता हूं, गौतम कुंडू का केस केवल उन केस पे लागू होता है जहां पे माता-पिता के बीच की शादी इंटैक्ट है, उस पर किसी प्रकार का कोई सवालिया निशान नहीं है। अब दूसरी फेज है एमिनेंट नीड। अब थोड़ा सा समय बढ़ता है, DNA और ग्राउंडिंग होती है DNA की, तो ये एक और चीज आई, वो क्या है उसका नाम है एमिनेंट नीड का कंसेप्ट आया। एमिनेंट नीड का कंसेप्ट कहां से आया? ये मेनली आया था भगवती प्रसाद जैना से, लेकिन इसके फुटप्रिंट इन सारे केस में मिलते हैं। ये जजमेंट आपको बड़े इंटरेस्टिंग लगेंगे और अगर आपको इसमें पढ़ना है तो इनको पढ़िए, आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। बनारसी दास टिक्कू, कामती देवी, शारदा, धर्मपाल, बट भगवती प्रसाद जैना ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, भवानी प्रसाद जैना। इसमें एमिनेंट नीड, एमिनेंट नीड का मतलब ये किसको दिया, ये प्रोविजन court को दिया कि भाई जहां आपको ये लगता है कि यहाँ बहुत ज्यादा जरूरी है, मस्ट है कराना DNA, तो एमिनेंट नीड के ही केस पे करोगे। तो एक स्टेप थोड़ा सा आगे बढ़ गए। वहां तो बिल्कुल रेस्ट्रिक्शन कर दिया था कि 112 तक ही रहेंगे अगर शादीशुदा है, उसके बाहर जाओगे ही नहीं। यहाँ थोड़ा सा लिबरल हुआ, हल्का सा एमिनेंट नीड पाए गए। और अब जरा थर्ड देखिए, खुल के खेल गए। रोहित शेखर ने ये बिगुल बजा दी, और ये बिगुल बजा इसमें DNA कराने का, और उसको और धार दे दी फिर नंदलाल ने। नंदलाल मैं बताता हूं उन्होंने क्या किया अभी, और दीपनविता ने उसको और खोल दिया। यानी कि अगर पैराडाइम देखें तो फेज वन में पहला केस क्या था, गौतम कुंडू, उसने कहा कि 112 पे रेस्ट्रिक्ट करिए। ये सारी बात हो रही है शादी के अंदर, within the four wall of intact marriage, सारी चीजें जो हैं ये कंफ्यूज मत करिएगा। दूसरा आया दूसरी phase, Bhavani Prasad Jena versus women commission of Orissa, उसमें थोड़ा सी लिबरल हुए, कहा कि एमिनेंट नीड पे जाइए। और यहां क्या कहा, अब जरा देखिए, नहीं नहीं, एक मिनट, हाँ ये है, इसमें क्या था, इस केस में टॉप पे लिखा है मैंने इसलिए उसको, trend change, truth is trump. मतलब उन्होंने कहा कि ये कुछ नहीं, शादी है या नहीं है, सच्चाई जानना जरूरी है। लेकिन सोचने की बात यह है कि सच्चाई क्या माता पिता को ही जानना जरूरी है, बच्चे का कोई रोल नहीं है। जीवन बच्चे का भी उसमें जुड़ा हुआ है। तो क्या हम सच्चाई के नाम पे हम एक बच्चे को इलेजिटिमेट घोषित कर दें? ये बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है। इस प्रश्न का जवाब बाद में court देता है, लेकिन नंदलाल के केस में ऑलमोस्ट खोल दिया, court को पूरी लिबर्टी दे दी कि in the interest of truth आप DNA करा दीजिए। और ज्यादातर केस में फिर, हालाँकि अभी भी ये मिक्स्ड सिनेरियो है, कुछ court 112 को इंफेसिस देते हैं, कुछ court ट्रुथ को इंफेसिस देते हैं, इसलिए अभी इसका जो पैराडाइम है, jurisprudence है, वो बहुत सेटल्ड jurisprudence नहीं है। ये हो भी नहीं सकती, ये भी बात सही है। लेकिन ज्यादा इंफेसिस जो है, अगर आप 100 केस देखोगे ऐसे तो उनमें से 70 केस मिलेंगे ट्रुथ बेस पे, यानी कि नंदलाल वाले केस को फॉलो करेंगे, और बहुत रेयर केस जो है वो जाएँगे जैन उस पे आपके गौतम कुंडू पे, और गौतम कुंडू के बजाय फिर वो एमिनेंट वाले पे जाएँगे। ठीक है, तो ये चीजें जो है आपको, अब ये थोड़ा सा मैं लिव इन रिलेशनशिप की बात बताता हूं आपको। लिव इन रिलेशनशिप में चूंकि ये मैरिज तो है नहीं, तो जब मैरिज नहीं है तो जो भी इसके बच्चे पैदा होंगे वो क्या कहलाएँगे, 112 तो उसको हिट करेगी, 112 में तो वो इलेजिटिमेट चाइल्ड कहलाएँगे। तो लिव इन रिलेशनशिप में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज की डेट में, वो है बच्चे की लेजिटिमेसी। जो बच्चे लिव इन रिलेशनशिप से पैदा होते हैं, अभी तक के कानून के हिसाब से उनका लेजिटिमेट बच्चे वो नहीं कहला सकते, और जब वो लेजिटिमेट नहीं कहलाएँगे तो उनको इनहेरिटेंस के राइट भी नहीं मिलेंगे। तो this is the biggest problem still, I think we have to address this. और जो भी लोग, मेरा ये कतई कहना नहीं है कि आपको लिव इन रिलेशन में रहना या नहीं रहना, it is your life, but understand the legal nuances where you will be leading. You may be having right of your body, but you are also affecting the life of the inborn who will be coming, and then he will be tagged as illegitimate one and will not be having any legitimate right on the property of the father. Mother की प्रॉपर्टी पर राइट होगा उसका, बिकॉज मदर में कोई कंफ्यूजन नहीं है, बट फादर की प्रॉपर्टी उसको इनहेरिटेंस में नहीं मिलेगी।
अब थोड़ा सा इसको समझिए लिव इन रिलेशनशिप को। ये विलियम कॉन्ग्रेव हैं, वहाँ के यूएस के ड्रामेटिस्ट हैं, ये थिएटरिस्ट कह लीजिए। उनका ये कहा, अब इसको कोई माने ना माने आपकी मर्जी है, कि ये क्या है phenomena, married in haste and repent at leisure. अब सोचते रहिए आपका क्या आप मानते हैं सही गलत, I am not judgmental. It's like a test drive, consequence of the tussle between tradition and modernity. बहुत लोग हैं कि नहीं हम शादी वादी के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, ठीक है आपको जो लगता है। तो it is a basically tussle between modernity and traditionalism. Then living together without having any formal ties. उनको ये लगता है कि भाई ना हमें कोई शादी का झंझट के साथ सेरेमनी करिए, अगर हमारा नहीं कंपेटिबिलिटी हो रही है तो हमें डिवोर्स के बहुत चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, हमें बहुत ऑब्लिगेशन नहीं करने पड़ेंगे। तो this is a mutual understanding, fine, it's your choice. No cumbersome liability, enjoy freedom, no legal framework for separation, divorce etcetera. More propagated by female as a symbol of women emancipation. उनको लगता है महिलाओं को, बहुत सारे ग्रुप को, कि जो ये है हमारा, it is my body, let me decide the fate. But क्या ये स्वतंत्रता के रूप में इसको देखा जाता है या क्या देखा जाता है, ये अलग-अलग लोगों का अलग-अलग विचार हो सकता है, ठीक है। तो अलग-अलग जो नीना गुप्ता के बारे में मैं बताना चाहता हूँ, नीना गुप्ता जिन लोगों को ध्यान होगा वो नाइनटीन एटी, एटीज़ में, she got a child born with the relationship with Vivian Richard, और उस टाइम पे she was a very icon of modernity and she was a very you know promising film actor at that point of time. She gave birth to, uh, the girl, the now she's again very grown up and married beautiful woman. Now somewhere I think in 2014 or 16 she gave one statement which is you can Google, and the gist of her statement is that that was my mistake to some extent. So what I mean to say, I'm not justifying nor rejecting any thought, but whatever you are doing, take a concerted effort for a long time. Whatever you are doing, take a long-term vision, view. It's not a matter of a day or two, or maybe a week or so. It's not a one night stand. So think over, take a concerted view and go by. It's your choice.
अभी एक और बात है कि ये जो लिव इन रिलेशनशिप है, अभी तक हमारी जो पूरा लीगल फ्रेमवर्क है उसमें कहीं इसका कोई फुटप्रिंट नहीं है, कहीं legal recognition except domestic violence act. क्यों? चूंकि बहुत सारे ऐसे केस होने लगे, बहुत लोग रहने लगे लिव इन में, भाई आपकी चॉइस है, कौन आपको रोक देगा, लेकिन उनमें झगड़े हुए, झगड़े हुए तो फिर वो डोमेस्टिक नेचर के हुए, जब उनमें वायलेंस हुई तो फिर कहीं ना कहीं उसको रिकग्निशन मिली बस। लेकिन डोमेस्टिक वायलेंस में, प्रेम में नहीं, झगड़ों में, झगड़ों ने रिकॉग्नाइज किया इसको, कोई नॉर्मल कंडीशन में नहीं है। क्यों? ताकि उनको कुछ हद तक कोई रिलीफ मिल सके, कम से कम वो डोमेस्टिक वायलेंस के एम्बिट में आ सके, इसलिए उनको ले आए इसमें। और ये कहाँ पे है इसका डोमेस्टिक वायलेंस की किस एक्ट में इसको रिकॉग्नाइज किया है? सेक्शन दो का सब सेक्शन छह। मैंने जैसे बताया जनरली दो या तीन सेक्शन जो होती है किसी भी एक्ट की वो डेफिनेशन सेक्शन होती है, तो ये डेफिनेशन सेक्शन में है सेक्शन टू एफ, जिसमें इसको रिकॉग्नाइज किया है। और अगर आपको और डिटेल पढ़ना है इसके बारे में तो ये वेलुस्वामी वर्सेज पेट्रियामल का केस बड़ा फेमस है लिव इन रिलेशनशिप पे। इसमें भी है। अब आप और देखिए कि इसको केस में court ने लिव इन रिलेशनशिप को कैसे डिफाइन किया। देखिए इंटरेस्टिंग है, बस मजेदार है ये। देखो ये कंडीशंस हैं किनको हम मानेंगे, जरा पढ़ लीजिए, मैं सुनाता हूं। Couple must socially recognized as spouse. ये नहीं है कि आप दो दिन रह लिए तो आपको लिव इन में मान लेंगे। तो कब आप रहोगे स्पाउस की तरह, जैसे वहां के जो आदमी है, जो आपके जो पड़ोस वाले हैं, वो आपको हस्बैंड वाइफ माने, तो यानी कि आपको एक सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम साथ साथ रहना पड़ेगा। ये नहीं है कि वन नाइट स्टैंड में अपना दो चार दिन रह लिए, मौज मस्ती की और चले गए और कहने लगो आप। तो आपको अगर लिव इन रिलेशनशिप का क्लेम करना है तो आपको ये सिद्ध करना पड़ेगा कि that we were living for a substantial period of time and the people around us were considering us as a husband and wife. This is first condition given by the court. Must have lived together in a shared household. ये नहीं है कि आप बगल वाले उसमें कॉलोनी में रह रहे हैं, दूसरा उसमें रह रहा और कह रहे हैं हम लिव इन में, लिव इन में रह रहे हैं। नो, नॉट रिकॉग्नाइज्ड। एक छत के नीचे रहोगे। शेयर्ड हाउस, शेयर्ड हाउस का डेफिनेशन अगेन सेम एक्ट में टू एस में दिया हुआ है। Live together for a significant period of time, must attain legal marriage, marriageable age. अब ये नहीं है कि आप हो बच्चे चौदह साल के और एक चाहे मेजर भी हो, एक भी अगर माइनर है तो वो लिव इन नहीं हो सकती, वो तो फिर क्या होगा, रेप में चला जाएगा अगर कंप्लेंट हो गई तो, स्टैट्यूटरी रेप।
नो प्रीवियस मैरिटल ऑब्लिगेशन, अब ये एक और किस्सा है, ये नहीं है कि शादी आपकी किसी से, जैसे ये किस्सा बड़ा इंपॉर्टेंट था किसके केस में, राजेश खन्ना के। राजेश खन्ना के साथ मुझे फर्स्ट नाम याद नहीं आ रहा, एक मिसिज अडानी थी, अडवाणी, वो उनके साथ रही थी और उन्होंने बहुत क्लेम किया, कहा कि साहब मैं लिव इन में रही और वो सारी कंडीशन पूरी करती थी, लगभग बहुत दिन रही भी, सब कुछ हुआ, सेवा भाव सब किया, लेकिन जो डिम्पल खन्ना या डिम्पल कपाड़िया के साथ राजेश खन्ना के डिवोर्स नहीं हुआ था, इसलिए ये कंडीशन पूरी नहीं हुई थी। अगर आपका किसी कोई से भी किसी भी एक पार्टनर का लिव इन में अगर पुराना मैरिटल ऑब्लिगेशन बाकी है, अगर सेपरेशन भी है तब भी, जब तक डिवोर्स ना हो जाए, कंप्लीट रिलेशन कंप्लीट खत्म ना हो जाए, तब तक आप लिव इन रिलेशनशिप में काउंट नहीं होगे। अगर ऐसा नहीं है तो ये क्या कहलाएगी, लिव इन नहीं कहलाएगी, ये पॉलीगैमी कहलाएगी, आपके बहु अडल्ट्री कहलाएगी। This is adultery. Must have voluntary cohabited, ये नहीं है किसी को जबरदस्ती लाके आपने रख लिया और बहुत दिन रख करके उसको किसी तरीके से बंधा किया under sub compulsion, that means consent जो वॉलेंट्री है यह वही वाला, that you should be marriageable, there should be no mental thing, आपका अपना स्वीट विल होनी चाहिए, विल वॉलेंट्री होनी चाहिए, वो सारे वही कंसेंट वाले लगेंगे, तब जाए करके आपको इसमें बोले इसमें जो डोमेस्टिक एक्ट में भी तभी फायदा मिलेगा। तो अब आप समझ लो, बस इसमें क्या हुआ कि आपको बस केवल शादी की रस्में नहीं करनी, बाकी कंडीशन सारी वही है जो मैरिज में है। अब आप समझ लीजिए कि क्या है ये। अब मैं आता हूं इस केस पे। ये माता जी हैं रोहित की, ये आ, मरहूम आदरणीय एन डी तिवारी जी हैं और ये रोहित है, ठीक है। ये शायद मुझे लगता है ये इनके ब्रदर थे या क्या है, इनके एक बड़े भाई भी थे, उससे हमें कोई कंसर्न नहीं है इस केस में, इसलिए forget about this. For our purpose this three people are there. ये दोनों लोग मरहूम हो गए हैं, मेरा इनके इनको पूरा सम्मान के साथ मैं इनको याद करता हूँ। और माता जी हैं, इनसे भी मेरा अच्छा परिचय रहा और ये दिल्ली में रहती हैं शायद। अब हम इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको फैमिली बैकग्राउंड बताता हूँ इस केस से रिलेटेड। बाकी का फैमिली से मेरा कोई मतलब नहीं है, मुझे केवल अपने इस केस से रिलेटेड जो कंसर्न पॉइंट्स है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसे पढ़ने के बजाय मैं आपको जो मेन मेन पॉइंट्स है वो बता देता हूँ। इस, इस स्लाइड को हम आपके साथ शेयर करेंगे, तो जिसको अगर जरूरत है स्टूडेंट्स को, टीचर्स को, वो इसका चाहे तो यूज कर सकते हैं जहाँ चाहें। ये आपकी अपनी प्रॉपर्टी है, इसको चाहे आप यूज करें, मिसयूज करें, अब्यूज करें। जब हम एक बार इसको डाउन आपके उस पर पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डाल देंगे, आप इसको कहीं यूज करिए। मैं कभी इसका पर्सनल क्लेम नहीं करता, क्योंकि मैं ये मानता हूँ ये मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं है, ये मुझे समाज ने दिया है और मैं इसको समाज को ही वापस लौटा रहा हूँ। तो इसमें मेरी कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं है, आपने ही दिया है, आप भी ले लो। तो ये जो इनकी माता जी थी उनका नाम मिसेज उज्ज्वला शर्मा और इनके पिताजी का नाम बीपी शर्मा है। ये पब्लिक डोमेन में, इसलिए मुझे नाम लेने में कोई गुरेज नहीं है, क्योंकि ये सब नाम पब्लिकली हैं। इन दोनों की शादी 1962 में हुई और ये दोनों दिल्ली कॉलेज के किसी उसमें असिस्टेंट प्रोफेसर या मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज में थी। दोनों की अच्छी मैरिड लाइफ। इनको एक बच्चा इससे बड़ा पहले हुआ 1966 में, जिसका यहाँ कोई कंसर्न नहीं है। It was a very happily family by then, right. 1970 से इनका मैडम का कहना है कि 1970 के बाद से इन दोनों के बीच में कुछ डिस्कॉर्ड होना शुरू हुआ, मैरिटल डिस्कॉर्ड, कुछ थोड़े से जो डिफरेंसेस आने शुरू हुए। और ये मैडम जो हैं, मैडम उज्ज्वला शर्मा, ये कोई सामान्य परिवार की नहीं थी। इनके पिताजी उन दिनों, इनके जो फादर थे वो कैबिनेट मंत्री थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। तो he was a very renowned fellow and she is from a very good political family, ठीक है। तो ये उनके सरकारी बंगले में जाके रहने लगी अपने हस्बैंड के से अलग। उस बीच में जो एनडी तिवारी थे ये यंग थे और ये उन दिनों जो यूथ कांग्रेस थी उसके प्रेसिडेंट हुआ करते थे। क्योंकि इनके फादर स्टालवार्ट थे, सीनियर लीडर थे, तो उनसे मिलने मिलने के लिए इनका आना जाना इनके घर में लगा रहता था। उन्हीं दिनों जो भी एक्टिविटी, हालांकि ये भी कहा जाता है कि जो उज्ज्वला शर्मा थी ये भी कुछ पॉलिटिकल चीज़ों में इनका काफ़ी दखल था, तो उन सब कारणों से जो भी परिस्थितियां बनी हो, इन दोनों का आपस में प्रेम प्रसंग बन गया और उस प्रेम प्रसंग के कारण एक बच्चे को कंसीव हुआ और जिसने 1979 में जन्म लिया, जिसका नाम रोहित शेखर है। तो यहाँ टैगलाइन ये है कि 1979 में बच्चे का जन्म होता है, माता पिता की शादी 1963 में होती है, दोनों अलग अलग रहने की बात 1970 से करते हैं, लेकिन सेम शहर में रहते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है कि एक कोई विदेश में रह रहा हो या कोई एक कहीं और रह रहा हो। और इनका आपस में मिलना जुलना होता है उस घर में, और इनसे एक बच्चे का जन्म होता है जिसका नाम रोहित शेखर रखा गया। उस टाइम जब ये बच्चा होता है, ना केवल मैडम उज्ज्वला शर्मा मैरिड थी, एनडी तिवारी भी मैरिड थे और उनकी पत्नी का नाम डॉक्टर शर्मा था, मिसिस शर्मा, ठीक है।
तो अब इस बीच में ये बच्चा बड़ा होता है, बच्चा बड़ा होता है और ये फिर एलएलबी कर लेता है, जो भी होता है। 2005 में बीपी शर्मा और उज्ज्वला शर्मा के बीच डिवोर्स फाइल होता है और 2006 में डिवोर्स फाइनल हो जाता है। यानी कि उन्नीस से लेकर के और 2006 तक इनकी शादी जो है वो इंटैक्ट रहती है। और बच्चे का जन्म कब हुआ याद करिए, 1979। अब अगर हम 112 की धारा लगाएं जो हमारा लॉ है, तो किस, कौन पिताजी हुए? बीपी शर्मा। क्लियर, कोई डाउट नहीं, कोई बिल्कुल अगर ब्लंट आदमी भी अगर साइंस लगाएगा, लीगल लॉ लगाएगा, सेक्शन लगाएगा, तो वो भी कहेगा कि भाई इसमें कोई केस ऐसा बनेगा ही नहीं। दूसरा मैंने पहले ही कहा है, बायोलॉजिकल फादर को हमारा कानून रिकॉग्नाइज करता ही नहीं है, ठीक है। अब इस बीच में इन्होंने, लड़के ने, शेखर ने दिल्ली यूनिवर्सिटी से एलएलबी भी कर ली, तो बिकम्स ए प्राइम यूथ। दो हजार, अ, नाइनटीन सेवेंटी नाइन से 2000 तक 21 साल हो गए और उसके बाद 7 साल, तो 27-28 साल का ही was a very you know full, fully grown advocate by then, right. अब ये जो है 2007 में एक केस लाते हैं पहला। इस केस में कहते हैं कि साहब मेरा जो सं-, संदेह है वो ये है कि जो एनडी तिवारी साहब हैं वो मेरे बायोलॉजिकल फादर हैं। वर्ड है biological father, mind it, biological father does not exist at all till date in our legal framework. We only recognise socio legal father. तो biological father determination is out of question till date. Nobody can claim going, जबकि जब अगर दोनों माता पिता की शादी इंटैक्ट हो तब आप कह सकते हैं DNA टेस्ट के लिए, बायोलॉजिकल फादर के लिए। अगर शादी नहीं हुई है उस केस में आप DNA की बात कर सकते हैं। किसी कारण से वो कुछ उसमें टेक्निकल डिफेक्ट था जो इसने रोहित ने बताया, फिर इसने उस रिट को क-, वापस लिया, फिर दोबारा इसने 2007 में दूसरी रिट की, ठीक है। और दूसरी रिट में इसने वही चीज की, और आप देखिए Evidence क्या लगाए। और ये खतरे की बात है, आप सब लोग जो भी दर्शक दीर्घा में हैं देख सुन रहे हैं वो ध्यान दीजिएगा कि ऐसी गलती मत कर बैठिए। इसने क्या कहा, करीब 145 या 150 के करीब फोटोग्राफ लगाए, जो गूगल करेंगे तो शायद कुछ फोटो इसमें मैंने उस टाइम देखे थे जब मैं रिसर्च कर रहा था, अब भी होंगे, कि उसमें जब इनका बर्थडे आता था बच्चे का, ए, सो-, शेखर का, तो इन्होंने ये एनडी तिवारी साहब उनको फूल का गुलदस्ता, कुछ स्वीट, कुछ केक, बच्चे को गोद में लिए हुए हैं और पूरा जो है जैसे एक घर का माहौल होता है वैसा है। तो अब आप कहीं अगर किसी बच्चे को फूल का गुलदस्ता उलदस्ता लेके जा रहे हो तो थोड़ा सोच समझ के जाना, तो ये ध्यान रखना, मतलब ये चीज़ है एनडी तिवारी के तरीके वाला केस बन सकता है, मतलब ये चीज़ का ये प्रिकॉशन है ये समझने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके साथ हो सकता है, बट गॉड नोज। तो इन्होंने जो है फिर ये केस चला गया। अब इसमें मेन चीज क्या है कि उस टाइम पे जब ये केस हुआ तो एनडी तिवारी साहब उस टाइम आंध्र प्रदेश, जो यूनाइटेड आंध्र प्रदेश था उस समय, उसके गवर्नर थे कांग्रेस के पीरियड में। तो अब जैसे बड़ा केस होता है, बड़े केस में बड़े बड़े जज, बड़े बड़े वकील, बहुत बड़े बड़े वकील। अब अगर इसको सामान्य रूप से देखो तो इसमें सिंपल चीज ये होनी चाहिए थी, जो मुझे लगता है एक स्टूडेंट ऑफ लॉ की हैसियत से, कि इसमें सिंपल ये कहते हैं कि साहब इन्होंने बायोलॉजिकल फादर की बात की है, बायोलॉजिकल फादर हमारे लॉ में एग्जिस्ट नहीं करता। दूसरी बात, हमारे यहाँ केवल एक सेक्शन है पैटर्निटी डिटर्मिनेशन की 112, वो ये कहती है कि who is your father to whom your mother was married at the time your birth. ये बिल्कुल अनडिस्प्यूटेड फैक्ट है कि जब उन्नीस सौ उनहत्तर उनासी में, 1979 में जब आपका जन्म हुआ, रोहित का जन्म हुआ, तब आपकी माताजी बीपी शर्मा साहब से वैलिड मैरिज थी, कोई क्वेश्चन नहीं है उस पर, तो इसलिए इसका रिट का कोई आधार नहीं है। लेकिन जो भी ग्राउंड बने उसमें ज़्यादा प्ली ये ले लिया गया कि साहब ये जो वो है हमारे जो एडवोकेट हैं, जो हैं क्लाइंट, वो हैं जो डिफेंडेंट हैं एनडी तिवारी, वो गवर्नर हैं और उन्हें कुछ इम्यूनिटीज़ हैं, प्रिविलेज हैं कि उनके खिलाफ आप रिट नहीं ला सकते। उन्होंने और भी प्ली दी, ऐसा नहीं है कि केवल यही, बट court ने कह दिया उसमें कि भाई देखिए ऐसा सिविल का मैटर है, कोई क्रिमिनल नहीं है, पहली बात। और दूसरा ये कि जब जबकि ये घटना 1979 में जब ये कंसीव हुए होंगे तब आपके ये जो डिफेंडेंट हैं वो गवर्नर नहीं थे, तो इसलिए उस रिट को जो है एक्सेप्ट कर लिया। एक्सेप्ट होने के बाद केस चला। फिर अगला पैराडाइम आता है कि अगर आप गौतम कुंडू की बात करें तो गौतम कुंडू में क्या कहा गया था कि भाई अगर आप DNA टेस्ट को किसी को कंपेल नहीं कर सकते, लेकिन इसमें ऑनरेबल court ने क्या किया कि उसमें ऑर्डर किया और सिविल का मामला होने के बावजूद भी ये आदेश दिए गए डिस्ट्रिक्ट जज देहरादून को कि अगर एनडी तिवारी अपना ब्लड देने में आनाकानी करें तो जो रिक्वायर्ड फोर्स है वो यूज किया जाए।
अब मेरे हिसाब से as a very very humble submission as a student is कि ये ग्रॉस वायलेशन था जो गौतम कुंडू की जो पांच गाइडलाइन है, they are still considered bible for marital things, जहां पे मैरिज इंटैक्ट है वहां पे कराने के लिए, ठीक है। तो उस टाइम तक ये गवर्नर से इस्तीफा दे चुके थे, देहरादून में थे। खैर यूज फोर्स का हुआ नहीं हुआ वो तो एक अलग कहानी है, बट ब्लड दे दिया गया। अब ब्लड चला गया। अब शायद एन डी तिवारी साहब को पता होगा ही कि हकीकत क्या है। इन दोनों में कंप्रोमाइज हो गया। ये हुआ कि भाई ठीक है, अब हम इसको आउट ऑफ court सेटलमेंट कर लेते हैं। लेकिन God knows better why court was so adamant के court ने कहा कि नहीं, हम इस रिपोर्ट को पब्लिक करेंगे। ये भी मुझे समझ में नहीं आया कि इसको रिपोर्ट को पब्लिक करने का क्या कारण था। दो भी दो लोगों का ये सिविल का मैटर था, किसी थर्ड पार्टी को क्या मतलब कि वो रिपोर्ट में क्या आया। ये सिविल का मैटर दो पार्टी के बीच था, दोनों पार्टियों ने आपस में कंप्रोमाइज कर लिया, लेकिन court ने फिर वो जजमेंट दिया। और जजमेंट देखिए, मैं थोड़ा सा इसको ये देखिए, इसमें ये इंटरेस्टिंग है, इसमें थोड़ी मेरी ऑब्जर्वेशन है। Simply very humbly with all due respect to the system and legal luminaries, my observation as a student is very clear कि इसमें अगर आप इसको थोड़ा सा गहराई से देखते हैं इस पूरे जजमेंट को, तो इसमें गौतम कुंडू कहीं ना कहीं पीछे से बोलते दिखाई देते हैं। गौतम कुंडू की जो पांच गाइडलाइन है वो बिल्कुल क्लियर बोलती है, लेकिन बाद में आके थोड़ा वो कुछ अलग दिशा पकड़ती है। वो मैं आपको थोड़ा सा इसको इंटरप्रेट करना चाहता हूँ। There is of course the vital interest of child to be branded illegitimate. कहाँ की लैंग्वेज है? गौतम कुंडू की। उसमें कहा था ना कि बच्चे को इलेजिटिमेट या वहां बास्टर्ड वर्ड यूज किया था, या इन्होंने इलेजिटिमेट कर दिया, वो नहीं होना चाहिए। Yet the conclusiveness of the presumption created by the law in this regard must not act detrimental to the interest of the child. The protective cocoon of legitimacy should not entomb the child aspiration to learn the truth of his or her paternity. यहाँ मेरा छोटा सा एक सवाल, सबमिशन है, नॉट सवाल, कि अगर हम इसकी जगह पैटर्निटी की जगह बायोलॉजिकल पैटर्निटी वर्ड कर देते तब तो कोई लॉ बनता। अब पैटर्निटी कहते के साथ तो फिर हम 112 पे चले गए। पैटर्निटी जैसे ही शब्द हमने मात्र अकेला पैटर्निटी कहा, इसका मतलब है हम पैटर्निटी का आंसर देने के लिए कहाँ जाएंगे? 112 में। इसका मतलब ये हुआ कि आपने DNA करा दिया, आपने ये बता दिया कि ये इसका पिता नहीं है, मतलब ये जो उनके मैरिड फादर थे मदर से वो नहीं है, तो आपने ये क्या किया? इसका इंप्लीकेशन तो सीधा सीधा ये हुआ कि ये एक सर्टिफिकेशन हो गया कि ये बच्चा जो है इलिजिटिमेट चाइल्ड हो गया, ये क्लियर कट हो गया।
और नुकसान क्या हुआ? नुकसान ये रहा कि उसको कोई बेनिफिट नहीं मिला इनहेरिटेंस में लीगली। क्यों? चूंकि 112 में उसी बच्चे को इनहेरिटेंस मिलता है जो लीगल हो। इलीगल चाइल्ड को फिर वो बहुत सारे और विवाद होंगे। और ये भी बात सही है कि अगर हम बायोलॉजिकल फादर को एक्सेप्ट कर लें तो फिर बहुत सारे डिस्प्यूट हो जाएंगे, फिर पता नहीं कितने लोग ऐसे निकल आएंगे जो इलेजिटिमेट होंगे और फिर प्रॉपर्टी में बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे। इसलिए ये बहुत एक ऐसा पेंडोराज बॉक्स है जिसको खोलने में काफी चैलेंज होंगे। तो ये अब इसी तरीके से जो मैंने कहा कि क्या मैटरनिटी को डिसाइड किया जा सकता है, जबकि सरोगेसी हम 1978 से यूज कर रहे हैं, बहुत बड़ी संख्या में ऐसे बच्चे पैदा हो रहे हैं जो सरोगेट मदर से हो रहे हैं, उसके बावजूद भी आज भी हमारे यहाँ कोई सरोगेट मदर के लिए कोई या मैटरनिटी डिटर्मिनेशन के लिए कोई कानून नहीं है। मेरे ख्याल से हमें इसको भी इंट्रोड्यूस करना चाहिए। अब ये एक मेरी और रिसर्च का टॉपिक है, ये एमएलजे जो मेडिको लीगल जर्नल काफ़ी बहुत बड़ा पॉपुलर जर्नल है यूएस का, उसमें ये चार्ट आया हुआ है, काफ़ी साइटेड पेपर है ये। इसमें ये दिखाया गया है कि किसी बच्चे के सात या उससे ज़्यादा भी पेरेंट्स हो सकते हैं। अलग अलग लेक्चर में हम इसको बात करेंगे, बट मैं वैसे जनरल में इसको बताना चाहता हूँ, जिसको अगर कोई इंटरेस्ट हो तो वो मेरे उस पर लिख देंगे, मैं I can share this article. It's a very five और सिक्स ऑर्डर। अब ये देखिएगा, एक छोटा सा इसी तरीके का एक कार्टून है, इसमें कहती है, ये झगड़ा है इनका, कहते हैं कि and if you think it is not your, I will see you in the court. DNA testing कराएंगे तो पता चलेगा। तो this is the gross reality and now this is precautionary things in criminal law, what kind of things we can take care. And I know your time is very precious, so now it is time to conclude. And the DNA evidence, future perspective, the sexual offense में इसको मैंडेटरी किया जाना चाहिए, किया भी जा रहा है, अब हो ही गया है, जैसा कि मैंने बताया ये जो नया लॉ आया है इसमें मैंडेटरी हो गया है। हमें innocence को प्रूव करने के लिए भी DNA बहुत इंपॉर्टेंट है। Right to know parentage is also to be recognized in our law, and then disaster management में भी DNA का बहुत बड़ा रोल हो सकता है। तो DNA has very dimensional, vast dimensional. Now thank you, and I sincerely thanks you to take so much of time, nearly 3 hour and a half you were with me. You, despite your busy schedule, despite your day of holiday, it's, it's, it's a Merry Christmas Day. So I really thank you with the core of my heart. You have patiently listened me. You have motivated me, and so soon we will be coming again with more important topics. And I suggest you and request you that if you have something in your mind, maybe students, maybe in the competitive exams, if you have certain topics in your mind, you can write on the page and we will definitely try to accommodate your requirements. My purpose is to simplify the complexity. In my opinion, simplicity is the way of life and learning is eternal. If you do not have learned a thing in a day, it is not worth it. So learn, learn, learn. Thank you very much. Bye. Good day.